देखिए, उत्तल लेंस की फोकस दूरी के सूत्र का निगमन करेंगे और आप लोग क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं तो क्लास टेंथ के लेवल देखो, ये ट्वेल्थ में भी है, यानी कक्षा बारह में भी है और वहाँ पे चैप्टर नंबर नौ है। आप लोगों की क्लास में चैप्टर नंबर दस है। कितना? दस। ठीक, तो ये दोनों क्लासों में नाइन्थ में भी है, सॉरी टेंथ में भी है और ट्वेल्थ में भी है। तो अगर आप अभी से पढ़ लोगे अच्छे से तो ट्वेल्थ में ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसलिए ध्यान से समझना, क्योंकि कक्षा दस में भी एग्ज़ाम में आता है फोकस दूरी सिद्ध करने के लिए। इसका जो सूत्र सिद्ध है ये वन अपान एफ बराबर one upon V minus one upon U. देखो, हम अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण के फोकस दूरी का सिद्ध जब करे थे तो ये सूत्र मिला था वन अपान एफ बराबर one upon V plus one upon U. मतलब ये किसमें था? प्लस में, और लेंस में माइनस में होगा। देखो सारी चीज़ें वही है ना, बस फर्क किसका है? प्लस माइनस का। तो चाहे अवतल लेंस की, अवतल दर्पण की फोकस दूरी अगर आपसे कोई पूछे, चाहे उत्तल दर्पण की कोई फोकस दूरी पूछ ले, तो ये सूत्र बताना। लेकिन अगर अवतल लेंस की फोकस दूरी पूछ ले या उत्तल लेंस की, तो ये बताना है। है दोनों फोकस दूरी का ही सूत्र, बट ये लेंस वाला माइनस में है, दर्पण वाला प्लस में। और एग्जाम में बहुत आता है सिद्ध करने के लिए। तो चलिए हम लोग सिद्ध करते हैं कि ये सूत्र सिद्ध करेंगे। और फिगर हम थोड़ा दाहिने साइड बनाते हैं, यहाँ पे बनाते हैं। देखो ये उत्तल लेंस है हमारा, ये उत्तल लेंस दो पृष्ठों से मिलकर बना है और अपवर्तन की घटना हमेशा लेंस के मध्य से होती है। यानी जब भी किरणें विचलित होंगी तो कहाँ से होंगी? मध्य से।
अब देखो, यहाँ पर एक प्रकाशिक केंद्र होता है जिसका नाम है सी, और एक रेखा इस तरीके से गई होती है जिसे हम बोलते हैं मुख्य अक्ष। इसमें दो फोकस होते हैं, एक बाईं ओर होता है और एक दाईं ओर, इधर दो फोकस है ना। एक वक्रता केंद्र बाईं ओर सी वन, दूसरा वक्रता केंद्र दाईं ओर सी टू। एक अनंत बाईं ओर और एक अनंत दाईं ओर। अब हमें सूत्र सिद्ध करने के लिए हम वस्तु को कहाँ पर रख दें, तो इसमें नियम ये है कि वस्तु को आप चाहे जहाँ रख दो, सूत्र आपका वही मिलने वाला है। ध्यान देना, वस्तु चाहे यहाँ रख दे, चाहे यहाँ रख दे, चाहे यहाँ रख दे, कहीं पर रख दे, एनीवे। तो आपकी इच्छा क्या है, मैं कहाँ रख दूं वस्तु? अनंत पर रख दूं या अनंत, अनंत पे तो मत रखना। अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में रखोगे तो प्रतिबिंब यहाँ पे बनेगा। कहाँ पे रख दें? यहाँ पे रख दें या फिर यहाँ रख दो? चलो यहीं पे रख देते हैं। उस दिन यहीं पे रखे थे ना, यहीं पे रख देते हैं, क्योंकि दर्पण में हम लोग यहीं पे रखे थे ना। अवतल दर्पण की जब फोकस दूरी सिद्ध करा था तो अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में ही रखा था, लेकिन इसमें हम आगे बढ़ा के रख देते हैं यहाँ। अब ये वस्तु ए बी है, इसके पैर का नाम ए और सर का नाम बी, तो पूरे वस्तु का नाम क्या पड़ गया? ए बी। कहते नहीं डंडा ही डंडा मारेंगे तो गोड़े से लेके मूड़े तक। लोग कहते हैं कि नहीं, डंडे डंडे मारेंगे पैर से लेकर सर तक। वैसे ही इसके पैर का नाम क्या है? ए, सर का नाम बी, तो पूरे वस्तु का नाम ए बी। अब इसकी आंख कहाँ है? यहां पर। आंख से कितने किरणें निकलेंगी? दो आंख है, दो किरण, शक्तिमान के तरीके से। शक्तिमान देखे हो ना, शक्तिमान जब किसी चीज को जलाता था तो दो ठे आंख से दो ठे किरणें निकलती हैं बिजली की तरीके से। वैसे ही बिजली तो तड़कती हुई निकलती है, लेकिन तुम सीधे वाली किरण निकालना, पूरा बार बालवीर वाली, बालवीर देखे हो ना, सीधा किरण, तो वही किरण हम निकालेंगे यहाँ से। देखो ये टार्च का प्रकाश मार देते हैं, यहाँ से एक किरण चली, यहाँ पर पड़ी, तो नियम ये है कि कहाँ से होकर जाती है? फोकस, यहीं से जाएगी। और दूसरी किरण प्रकाशिक केंद्र से, तो बिना विचलन के सीधे चली जाती है। यहाँ पे कट कर रही है, अनंत पर नहीं। अनंत पर तब मिलेगी जब दो रेखाएँ क्या हो जाएँगी? समानांतर। अगर यही दोनों रेखा सीधे सीधे जाती तब अनंत पर मिलती, लेकिन यहाँ दोनों कट कर गई ना, तो जब मिल जाएँ एक दूसरे से टकरा जाएँ तो अनंत पर मिलेंगी नहीं, अनंत से पहले ही मिल जाती। दो रेखा, जैसे नियम आपने पढ़ा है, दो समांतर रेखाएँ एक दूसरे से कहाँ मिलेंगी? ये अनंत पर जाके मिलेंगी। लेकिन ये तो अनंत से पहले ही मिल गई ना, ये अनंत से पहले ही मिल गई, इसलिए यहाँ पर जहाँ पर मिलती है वहीं पर प्रतिबिंब बनता है। यहाँ पर मिली, यहीं पे एक लंब गिरा दो, तो लंब गिरा दिया, ये हो गया बी डैश और ये हो गया ए डैश। ये हमारा बन गया प्रतिबिंब का दूसरा नाम क्या है बच्चों? चित्र। ये क्या है? वस्तु। वस्तु का दूसरा नाम क्या है? बिंब। लिखाए हैं ना। और चित्र का दूसरा नाम क्या है? प्रतिबिंब, इमेज। ये प्रतिबिंब है। अब देखना, अब इसमें त्रिभुज बन रहे हैं और त्रिभुज बन कौन रहे हैं? समरूप त्रिभुज बन रहे हैं। कौन से त्रिभुज? समरूप। समरूप माने समान रूप के। जब समान रूप के त्रिभुज बने तो उनके तो उनके संगत भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर होता है। अब इसका क्या मतलब है, जरा ध्यान समझना। जैसे देखो, एक त्रिभुज यहाँ पर ये है और एक त्रिभुज यहाँ पर ये है, ये ए बी सी है, ये पी क्यू आर है। अब होता क्या है इसमें, आप जब चैप्टर नंबर सिक्स पढ़ोगे गणित में तो वहाँ पे हम समरूप त्रिभुज पढ़ाएँगे। कौन सा त्रिभुज? जब आप समरूप त्रिभुज पढ़ोगे तो उसमें यह बताया जाएगा कि जब दो त्रिभुज समरूप हों तब उनके संगत भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर। संगत माने क्या होता है?
जो भुजा अगली भुजा के हूबहू ऐसे हो तो उसे हम संगत भुजा कहते हैं। एक शब्द आप बोलते हैं कि ये हमारे क्लास फेलो हैं, ये हमारे साथी हैं, साथी यहाँ से हैं कि हमारे साथ साथ रहते हैं। एक भुजा दूसरे के संगत इसलिए है क्योंकि वही सेम हूबहू वैसे है। काहे सो रहे हो बेटा? रात भर मलहरा गाए हो का? हाँ, ऐसे बड़ा नींद आ रही है इनकी। चलिए देखिए, देखो ये ए बी है, देखो ऐसे तिर्यक ये है और सेम ऐसे ही तिर्यक ये है, तो ये जो ए बी भुजा है ये पी क्यू के संगत है। ए बी भुजा पी क्यू के क्या है? संगत। और देखो नीचे वाली बी सी भुजा क्यू आर के संगत है, सेम आधार ये भी है, आधार ये भी है, तो ये दोनों एक दूसरे के बराबर होगा, संगत होगा। और ये इसके संगत है, तो ये भुजा तीन लाइन इसमें कर देते हैं, तीन लाइन इसमें। देखो लाइन का मतलब समझो, एक लाइन इसमें, एक लाइन इसमें, यानी ये इसके क्या है? संगत है। डबल लाइन इसमें, डबल लाइन इसमें, यानी ये इसके संगत है। ट्रिपल लाइन इसमें, ट्रिपल लाइन इसमें, यानी ये इसके संगत है। अब इनका रेशियो ना आपस में बराबर हो जाएगा। रेशियो मतलब ए बी, ए बी के संगत क्या है? बटे पी क्यू बराबर बी सी के संगत क्या है? तो बी सी बटे क्यू आर हो जाएगा, फिर बराबर ए सी के संगत क्या है? तो ए सी बटे पी आर हो जाएगा। अब बताओ कोई दिक्कत? सभी भुजाएँ एक दूसरे के क्या हैं? संगत हैं, इसलिए उनका रेशियो, उनका अनुपात आपस में, ये इसके संगत था इसलिए इसका अनुपात आपस में क्या कर दिया। अच्छा ये बताओ, इसके बजाय अगर हम ऐसे बना दें, ध्यान समझना, ऐसे ये ए हो जाए, ये बी हो जाए, ये सी, ये पी, ये ए डैश कर दें, ये बी डैश कर दें, ये सी डैश। आप जरा सोचो कि ए बी के संगत ए डैश बी डैश है, ये देखो ये इसकी सेम टू सेम ऊंचाई है, तो ये इसके संगत और ये इसके संगत और ये इसी के संगत हो जाएगा। तो संगत माने उसका अनुपात आपस में बराबर होगा। तो ए बी बटे क्या हो जाएगा? ए बी बटे A dash B dash, B C बटे B dash C, B C बटे बी डैश सी बराबर A C upon A dash C, A dash C dash. अब होता क्या है जरा ध्यान समझना, जैसे ये संगत सबके आपस में भुजाएँ बराबर है, तो हम जरूरत है, अगर हमें जरूरत है कि ये इसके संगत है, ये इसके संगत है, और ये जो तीसरी भुजा है इसकी ज़रूरत नहीं है, तो हम तीसरे के बराबर नहीं करेंगे, हम केवल दो को ही बराबर करेंगे, तीसरे को लेने की ज़रूरत नहीं है। जितनी आवश्यकता है उतने को क्या कर देना है, बराबर। बात क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये तो हमारा क्या हो गया, समरूपता का नियम है। अब वही समरूपता का नियम यहाँ पे लगने वाला है, कुछ वैसा ही। देखो आप जानते हो ये है प्रकाशिक केंद्र, प्रकाशिक केंद्र से वस्तु, ये वस्तु है ना, ये क्या खड़ी हुई है यहाँ पे, तो प्रकाशिक केंद्र से वस्तु की दूरी को यू से, किससे, यू से प्रदर्शित करते हैं। और चूंकि ये वस्तु बाईं ओर है, अगर कोई भी वस्तु बाईं ओर आती है तो उसका चिन्ह क्या हो जाता है, तो याद रखना सी से ए बी, सी से ए के बीच की दूरी को माइनस यू से, किससे, माइनस यू. और इधर से अब ये प्रकाश, समस्त दूरियाँ प्रकाशिक केंद्र से मापी जाती हैं, तो प्रकाशिक केंद्र से प्रतिबिंब के बीच की दूरी को, हाँ, वी से, प्रतिबिंब की ऊंचाई को आई से प्रदर्शित करते हैं, लेकिन प्रकाशिक केंद्र से प्रतिबिंब के बीच की दूरी को वी से प्रदर्शित करते हैं। इधर से इधर आओगे तो इसका चिन्ह क्या होगा, पॉजिटिव हो जाएगा बच्चों। अब आगे समझो, अगर ना हमें जरूरत जब भी पड़ेगी सी से ए की दूरी की, तो हम क्या रखेंगे, माइनस यू. अगर हमें जरूरत पड़ेगी ओ से ए डैश की, तो हम उसके स्थान पर क्या रखेंगे, सी से ए डैश की दूरी क्या है, वी। अच्छा, इस सी का दूसरा नाम क्या है, ओ भी है। प्रकाशिक केंद्र को सी या ओ से प्रदर्शित करते हैं। अब आगे समझिए, देखो ये उत्तल लेंस है और उत्तल लेंस की जो फोकस दूरी होती है वो धनात्मक होती है। तो प्रकाशिक केंद्र से एफ टू के बीच की दूरी स्मॉल एफ, और इसकी, इसका चिन्ह क्या होता है? धनात्मक। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक याद रखना बच्चों, सी से लेकर एफ टू के बीच की दूरी क्या है? एफ। सी से लेकर एफ टू के बीच की दूरी स्मॉल एफ है। सी से लेकर ए डैश के बीच की दूरी प्लस बी है। ए से लेकर सी के बीच की दूरी माइनस यू है। सारी दूरी पता हो गई। अब हम त्रिभुज लेते हैं। देखो त्रिभुज कितने बन रहे हैं, त्रिभुज बन रहे हैं B A C, B A C, एक त्रिभुज तो ये हो गया। दूसरा सी से ही उठाओ, C A dash B dash, एक बन रहा है कि नहीं? तो बी ए सी और त्रिभुज सी ए डैश, ये ना, ये दो त्रिभुज जो हम अभी यहाँ पर लिखे हैं, ये दोनों त्रिभुज एक दूसरे के समरूप हैं, लिखना नहीं, दर देखते रहो। ये दोनों त्रिभुज क्या हैं? एक दूसरे के समरूप। कौन किसके समरूप है? बी ए सी के समरूप है त्रिभुज C A dash B dash. यहां लिखेंगे समरूप त्रिभुज, समरूप त्रिभुज बी ए सी और त्रिभुज, और त्रिभुज C A dash B dash. समरूप त्रिभुज बी ए सी और त्रिभुज, यहाँ समरूप हटा दो, लिखो बी ए सी और C A dash B dash एक, एक समरूप त्रिभुज हैं, समरूप त्रिभुज हैं। कौन कौन है? बी ए सी। अच्छा ये बताओ बच्चों, ये जो बी ए सी है इसको काट के निकालने क्या यहाँ से? बी ए सी समकोण है, इसको काट के निकाल लेते हैं। ऐसे निकला, क्या नाम है?
बी ए सी, यही नाम है ना। ए से लेकर सी के बीच की दूरी माइनस यू है, याद रखना। बताओ कोई दिक्कत? अच्छा, और दूसरा का त्रिभुज क्या है? C A dash B dash, C A dash B dash. ये बड़ा वाला त्रिभुज काट डालो, काट डालो भाई, ये बड़ा वाला त्रिभुज है ना, C A dash B dash. और ए डैश से लेकर सी के बीच की दूरी प्लस वी। बताओ कोई दिक्कत? कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं दिख रहा है आप लोगों को। तब आगे बढ़े, चलो। तो ये वाला त्रिभुज इसके क्या है? समरूप है। अगर इसको अगर पलट दोगे तो ऐसे बन जाएगा क्या? अच्छा ये बताओ, ए बी की इस त्रिभुज, ये त्रिभुज समकोण त्रिभुज है, समकोण माने एक कोण नब्बे अंश। ये भी त्रिभुज समकोण है, इसका भी एक कोण। अगर इसको हम ऐसे घुमा के सीधा कर दें तो ऐसे ही बन जाएगा कुछ। अच्छा ये बताओ, इस त्रिभुज की ऊंचाई क्या है? इस त्रिभुज की ऊंचाई, इस त्रिभुज का आधार सी ए क्या है, और इस त्रिभुज का आधार सी ए डैश। सी, सी कहाँ से लिए हैं? सी समस्त दूरियाँ कहाँ से नापते हैं? प्रकाशी केंद्र से। समस्त यहाँ से नापते हो ना, इसीलिए हमने सी ए से गया। क्या लिखा? सी से ए के बीच की दूरी, और इधर भी सी से ए डैश। हम ए डैश से सी नहीं लिख रहे हैं, हम सी से ए बोल रहे हैं। लिख सकते हो लेकिन ये थोड़ा अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि समस्त नियम क्या पढ़े हो? समस्त दूरियाँ लेंस के प्रकाशी केंद्र से नापते हैं, इसलिए हम सी ए लिखेंगे, not A C, only C A. अब समरूपता का नियम अभी यहाँ बताए थे ना कि कौन सी भुजा किसके संगत है? ए बी वाली भुजा ए डैश बी डैश के संगत है, तो यहाँ लिख देंगे ए बी बटे A dash B dash, A dash. इस त्रिभुज में आधार क्या है? ए सी, सी ए। इस त्रिभुज में आधार सी ए डैश।
समीकरण कितना हो जाएगा? बात क्लियर है। ये देखो, ये ये कैसे लिखा, समझ में आया? समरूपता के नियम से। जो भी नियम आप यहाँ पे पढ़े थे सेम वही रूल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम अगला त्रिभुज लेते हैं, अभी और त्रिभुज बन रहे हैं, इसका नाम डी रख देते हैं। क्या रख देते हैं? डी। यहाँ देखो डी है भाई, इस पॉइंट का नाम कुछ रखोगे? क्या है? तो डी सी एफ टू बना कि नहीं? देखो छोटा सा त्रिभुज बन रहा है, यह समकोण ही है। डी सी एफ टू और एफ टू से चलो, जैसे आप कैसे चले थे बी ए सी, फिर सी से चले, इधर तो कुछ त्रिभुज नहीं बन रहे थे, यहाँ बन रहा है, तो C A dash B dash ले लिया ना। ऐसे ही डी सी एफ टू चलो, फिर एफ टू से कौन बन रहा है? एफ टू ए डैश, मतलब यहाँ पर एक नब्बे अंश बन रहा है इस वाले त्रिभुज में। फिर मैंने देखा एफ टू से जब फिर से चला तो एफ टू से आगे की ओर बढ़ा, फिर यहाँ पर एक नब्बे अंश का कोण बन रहा है। तो ये त्रिभुज ना D C F two F two A dash B dash के समरूप है। क्या है? समान रूप का है। जो रूप इसका है वही रूप इसका है, इसलिए इनकी भी संगत भुजाएं आपस में एक दूसरे के बराबर होंगी। तो चलो भाई एक त्रिभुज फिर से लिखते हैं, त्रिभुज डी सी एफ टू, यहाँ त्रिभुज डी सी एफ टू, और ये और का चिन्ह है, यहाँ लिखे ना, और ऐसे कहीं लिखा रहे तो याद रखना एंड का चिन्ह है या और का चिन्ह। आगे देखो, और दूसरा त्रिभुज क्या है? F two A dash B dash, त्रिभुज F two A dash B dash भी एक समरूप त्रिभुज है। क्या भाई? समरूप त्रिभुज है। मतलब कहते नहीं यार तुम तो पगल है ये हो, हूँ के पागल कर रहे हो। ऐसे ये तो समरूप था ही, कर रहा है यह समरूप है, है ना। अब देखो अभी मैंने किसको समरूप बोला? डी सी एफ टू को। डी सी एफ टू काट के निकालने का, डी सी एफ टू काट के निकाल लेते हैं।
डी सी एफ टू, और क्या कटेगा? एफ टू ए डैश, एक इधर से भी काट लेते हैं, F two A dash B dash. देखो बच्चों, सी से लेकर एफ टू के बीच की दूरी क्या है? देखो सी से लेकर एफ टू के बीच की दूरी स्मॉल एफ, एफ टू से डैश पता ही नहीं है, अभी बाद में निकालना पड़ेगा। आगे जरा देखो, क्या ये जो भुजा डीसी है, देखो ये जो भुजा डीसी है क्या ए बी के बराबर है क्या? देखो ये जो ये रेखा यहाँ से किरण गई है ना, ये मुख्य अक्ष के समांतर जाती है। किसके समांतर? तो इसलिए जितनी ऊंचाई डीसी की है उतनी ऊंचाई ए बी की है। तो हम इस डीसी के स्थान पे क्या लिख सकते हैं? ए बी। बहरहाल अभी कुछ नहीं लिखेंगे, अभी तो इसको लिखेंगे। देखो डीसी के संगत क्या है? डीसी के संगत ए डैश बी डैश, और सी एफ टू के संगत, जैसे इसके संगत ये था, था ना, और इसके संगत ये, वैसे डीसी के संगत क्या है? F two A dash B dash, और सी एफ के संगत, सी एफ टू के संगत क्या है? सी एफ टू के संगत एफ टू ए डैश। तो ये संगत इसके है, यानी डीसी बटे क्या हो जाएगा? A dash C, DC बटे ए डैश बी डैश। क्यों? डीसी बटे ए डैश बी डैश, फिर बराबर लिख दो। अब इसके संगत सी एफ टू के संगत क्या है? एफ टू ए डैश। यहां लिख देंगे सी एफ टू बटे सी एफ टू बटे एफ टू ए डैश। अभी मैंने बताया कि ये जो डी सी है ये किसके बराबर है? ए बी के। तो जहां डी सी लौकत है, डी सी जहां लौकत है वहां क्या लिख सकते हो? ए बी। तो यहां लिखेंगे चूंकि डी सी बराबर ए बी, ये भुजा इस भुजा के क्या है? समानांतर। हाँ, हाँ डी सी बराबर ए बी, तो जहाँ डी सी है वहाँ पे क्या रखोगे? डी सी के स्थान पर ए बी, डी सी के स्थान पर ए बी रख दो, यहाँ ए बी रख दो, ए बी बटे ए डैश बी डैश बराबर सी एफ टू बटे एफ टू, समीकरण एक के बाद दो। अब आप जरा एक और दो को झांको, झांकोगे क्या झांकोगे? देखो समीकरण एक में जरा देखो, लेफ्ट में ये बाईं ओर है और ये बराबर के बाईं ओर क्या ए बी बटे ए डैश बी डैश। समीकरण दो में बाईं ओर भी वही है। तो गणित का नियम है कि अगर बायां बायां पक्ष बराबर है तो दायां पक्ष बराबर हो जाता है। देखो नियम पढ़ो गणित का, जैसे लिख दें यक्स बराबर स्मॉल ए, ध्यान समझो, एक्स बराबर क्या है? स्मॉल ए, और यक्स बराबर स्मॉल बी, अरे हो गया स्मॉल कैपिटल, एक्स बराबर ए और एक्स बराबर बी, हम्म होगा कि नहीं? यक्स मान लेते हैं पापा हैं, एक बाबू के दो लड़के, A for Amlesh B for Bimlesh. ये पापा जो हैं अमलेश को समोसा दिए और यही पापा अमलेश को जलेबी दिए, तो दोनों लोगों को कौन दिया है ना? तो अब ये जरा बताओ, नियम ये है कि ये यक्स यक्स बराबर है क्या? पापा पापा बराबर होगा? पापा कोई भी आदमी खुद के तो बराबर हो ही सकता है ना। हम किसके बराबर हैं? अपने, तुम्हारे बराबर नहीं है। तुम अपने खुद के बराबर हो सकते हो, लेकिन दूसरे के बराबर कोई आदमी खुद के बराबर तो हो सकता है ना। कोई भी आदमी खुद से बड़ा हो सकता है क्या? कोई आदमी बताओ खुद से कैसे बड़ा होगा? खुद के बराबर हो सकता है, बड़ा नहीं हो सकता। इसलिए ये दोनों बराबर हो जाएँगे। एक्स एक्स बराबर है तो ए बराबर बी, क्या हो जाएगा?
बाई बायां बायां पक्ष, गणित का नियम कहता है बायां बायां पक्ष बराबर, बराबर है तो दायां दायां पक्ष क्या हो जाएगा? तो यक्स एक्स बराबर है तो ए बराबर क्या लिख सकते हो? बी। अच्छा ये नहीं समझ में आया तो ऐसे सुनो, एक्स बराबर क्या है? समीकरण एक, एक्स बराबर दो समीकरण दो। अब बताओ एक्स बराबर क्या है? एक्स का मान क्या है? तो जहां एक्स है वहां क्या लिख सकते हो? यहां एक्स है, एक्स के स्थान पे स्मॉल ए लिख सकते हो क्या? तो यहां लिख दो ए और बराबर का है, ए बराबर बी आ गया। तो ई मान रखने के बजाय आप एक मोटा मोटा दिमाग लगाया करो कि लेफ्ट लेफ्ट बराबर है तो राइट क्या हो जाएगा? तो यक्स एक्स बराबर है तो ए बराबर बी। आगे देखो, यहां देखो समीकरण एक और दो में ए बी बटे A dash B dash, A B बटे ए डैश बी डैश दोनों बराबर है क्या? देखो ये, ये बराबर है तो इसके दायां दायां पक्ष आपस में क्या हो जाएंगे? बराबर। ए बी बटे A dash B dash, A B बटे ए डैश बी डैश बराबर है तो सी ए बटे सी ए डैश बराबर सी एफ टू बटे एफ टू ए डैश। तो समीकरण एक और दो की तुलना करने पर, समीकरण एक और दो की तुलना करने पर, क्या करने पर? जब ये बताओ बच्चों तुलना करोगे तो इसका बायां बायां पक्ष बराबर है क्या? तो दाहिना पक्ष क्या हो जाएगा? सी ए बटे सी ए डैश बराबर दाहिना पक्ष इसका लिखेंगे सी एफ टू बटे एफ टू ए डैश, समीकरण तीन। अब आप जरा समझो, अब मान रखेंगे समीकरण तीन में चिन्ह सहित मान। अब देखो जरा मान सबके क्या पता है क्या, और इधर होके ध्यान दो, एकदम लास्ट में इधर आओ, दिख नहीं रहा है, बड़ी नींद आ रही है ना। हम्म, बस एक मिनट। ये देखो सी ए बटे सी ए डैश बराबर सी एफ टू बटे F two A dash. C A की वैल्यू पता है, चित्र में देखो सी से लेकर ए की दूरी क्या है पता है। सी ए डैश की सी से लेकर ए डैश की दूरी क्या है V. C F two, C से लेकर एफ टू के बीच की दूरी एकर नहीं पता है। एफ टू ए डैश देखो, एफ टू ए डैश के बीच की दूरी नहीं पता, निकालनी पड़ेगी। देखो कैसे, यहाँ देखो बच्चों, सी से लेकर ए डैश की दूरी कितनी है? वी, और सी से लेकर एफ टू तक, तो हम इतने में से अगर इतना निकाल दे इतना आ जाएगा। जैसे ये मान लो पाँच है किलोमीटर, ये दो किलोमीटर है, तो ये कितना होगा? फिर समझो, ये पाँच किलोमीटर है और ये दो किलोमीटर है, तो ये कितना होगा? पाँच में से दो घटा देंगे तीन आ जाएगा। वैसे ही वी है ना, वी में से स्मॉल एफ निकाल दोगे तो ये वाला आ जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा? इस V minus F, F two से ए डैश की दूरी क्या मिलेगी? V minus F. तो हम एफ टू ए डैश की दूरी क्या लिखेंगे? V minus F. किसमें से किसको घटाओ? सी ए डैश में से सी एफ टू को क्या किया? घटा दिया। फिर से अभी आगे बढ़ाते हैं इसको, सी ए बटे सी ए डैश बराबर सी एफ टू का मान पता ही है, F two A dash, F two A dash निकालना है ना, तो किसमें से घटाएंगे? सी ए डैश में से सी एफ टू घटाएंगे, सी ए डैश में से सी एफ टू घटाएंगे, ये समीकरण हो जाएगा तीन। अब सब का मान रखेंगे, सी ए का मान minus U, C A dash का वी, सी एफ टू का एफ, सी ए डैश का वी, सी एफ टू का एफ। देखो हम उधर नहीं देख रहे हैं, इसी बता दे रहे हैं किसका मान क्या है। एक रीजन जानते हो क्या है? जब डैश लगे तो V, C A dash V, C A U, F two. अब देखो सी एफ टू तो एफ टू हो जाएगा, एफ हो जाएगा। तो पहले इतना लिखो फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये हमारा यहाँ तक कंप्लीट हो गया। थोड़ा फास्ट में लिखना सभी लोग, और सभी बच्चों को मौखिक रूप से कल बताना है। चलिए देखिए आगे, अब यहाँ पर लिखेंगे, मान रखेंगे इसमें, तो लिखेंगे समीकरण तीन में चिन्ह सहित मान रखने पर, यहाँ लिखेंगे समीकरण तीन में चिन्ह सहित मान रखने पर, क्या रखने पर? मान। ध्यान देना, चिन्ह सहित मान रखोगे, चिन्ह सहित मतलब सी ए की वैल्यू, सी से लेकर ए की वैल्यू देखो क्या है, देखो सी से लेकर ए की वैल्यू you है और चिन्ह लग जाने पर हो जाता है चिन्ह सहित, तो यू में माइनस लगा इसीलिए हमने बोला चिन्ह सहित, केवल यू नहीं रखना है, माइनस यू रखना है। तो सी ए के स्थान पे क्या रखना है? माइनस यू बटे C A dash, C A dash देखो सी से लेकर ए डैश चिन्ह सहित क्या है? प्लस वी, प्लस वी बराबर सी एफ टू की दूरी चिन्ह सहित क्या है? C F two small F है। फिर नीचे C A dash minus C A dash V, C से लेकर ए डैश की दूरी वी है, वी रख दो, माइनस सी एफ टू की दूरी स्मॉल एफ। अब देखो ये मिल गया ना, अब आगे हल करेंगे। तिर्यक गुणा करना है बच्चों, जरा ध्यान समझना। तिर्यक गुणा, इसका गुणा इसमें, इसका गुणा इसमें, इसका इसमें करोगे माइनस यू और वी माइनस एफ, यहाँ प्लस लिखो चाहे छिपा रहता है बट लिख देते हैं। ये प्लस और ये भी प्लस है, प्लस में प्लस का गुणा प्लस, वी में एफ का गुणा वी एफ, ठीक है। अब देखो ये छोटा कोष्टक हटेगा और माइनस यू का गुणा वी में होगा तो प्लस में माइनस का गुणा यू में वी का गुणा you we, minus में माइनस का गुणा प्लस, यू में एफ का गुणा यू एफ बराबर वी एफ। अब, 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 अब ध्यान देना, इसको इधर ले आते हैं, इसको उधर ले जाते हैं, ये इधर ले आएँगे और ये उधर ले जाएँगे। यू एफ ऑलरेडी है यहाँ, ये पॉजिटिव है, ए लड़के ये पॉजिटिव है, ये इधर आएगा माइनस वी एफ हो जाएगा बराबर। देखो ये यू एफ पहले से ही था, ये प्लस वी एफ था, इस तरह ले आया माइनस वी एफ हो गया, ये माइनस में उस तरफ जाएगा यू वी हो जाएगा, यू वी. समीकरण अब जैसे दर्पण में आप लिखे थे दोनों पक्षों में you we U V F से भाग देने पर, ऐसे इसमें भी यू वी एफ से भाग देने पर, मतलब यू वी एफ का इसमें भी भाग देंगे, यू वी एफ का इसमें भी भाग देंगे, यू वी एफ का इसमें भी भाग देंगे। समीकरण किसमें? चार में। समीकरण चार में यू वी एफ से भाग देने पर, क्या देने पर? भाग, भाग दे दो भाई, और रसगुल्ला थोड़ी नहीं मिलेगा इसे। यू एफ में यू वी एफ से भाग दो, U V F minus V F में भी कितने से भाग दोगे? U V F, U V में भी कितने से भाग दोगे? यू वी एफ. देखो क्या कट रहा है, यू से you cancel, F से एफ, वी से we cancel, F से एफ, यू से you cancel, F से एफ। तो बच्चों देखो क्या बचा, ऊपर वन बचेगा, नीचे वी, वन अपान वी, क्या बचा? माइनस, ऊपर तो वन है ही, नीचे you, one upon you, अब बराबर बचेगा वन अपान एफ। यही तो सूत्र अभी लिखाए थे। हाँ क्या ये यू है, ये वी है, ये यू वी और नीचे एफ, वी से we cancel. अब सही है, ध्यान देना, ये नीचे क्या है? एफ, तो यहाँ बच गया वन अपान एफ। और ये देखो समीकरण पाँच, तो कुल मिला के जो समीकरण पाँच हमें मिला वो उत्तल लेंस की फोकस दूरी के लिए सूत्र है। तो one upon V minus one upon U बराबर वन अपान एफ। लिखिए।
देखिए।